हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे बांग्लादेश वर्सेस श्रीलंका के बीच जो तीसरा टी ट्वेंटी मुकाबला खेला जाएगा इसके बारे में। और दोस्तों दोनों टीम्स के स्टैट्स के ऊपर पूरी डिटेल Analysis करेंगे और स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग की टीम कॉम्बिनेशन भी जानेंगे दोस्तों। तो गौर कीजिएगा, ये जो मुकाबला है 9 मार्च को खेला जाएगा दोपहर में ढाई बजे। और ग्राउंड की बात करें तो दोस्तों उसी ground Sylhet international cricket stadium पर खेला जाएगा जहाँ पर पिछला दोनों मुकाबला खेला गया। तो डायरेक्ट बात कर लेते हैं दोस्तों इस ग्राउंड की पिच रिपोर्ट के ऊपर। तो अभी तक इस ग्राउंड पर टी ट्वेंटी के इंटरनेशनल मैचेस बारह खेले गए हैं, जिसमें से पहले बैटिंग करते हुए टीम मात्र दो मुकाबले जीती है और चेस करते हुए टीम दोस्तों दस मुकाबले। तो जो भी टीम यहाँ पर चेस करेगी उनका दोस्तों ज़्यादा चांसेस रहेगा जीतने का, और जो भी टीम टॉस जीतेगी पहले बॉलिंग करने का ही निर्णय लेगी। हाईएस्ट स्कोर यहाँ पर श्रीलंका ने इसी सीरीज में दो सौ दस रन का बनाया हुआ है। एवरेज स्कोर दोस्तों यहाँ पर आपको एक सौ साठ मान के चलिए, और लोएस्ट स्कोर यहाँ पर यूएई ने एक सौ सोलह रन बनाया हुआ है। और स्कोरिंग पैटर्न की बात करें तो डेढ़ सौ के नीचे पाँच पर स्कोर बना है, एक सौ पचास और एक सौ सत्तर के बीच में चार बार, एक सौ सत्तर और एक सौ नब्बे के बीच में एक बार और एक सौ नब्बे के ऊपर दो बार स्कोर गया है। अब इसके बाद बात कर लेते हैं दोस्तों जो यहाँ पर रिसेंट के दो मुकाबले खेले गए इसी सीरीज के। तो दोस्तों पिछला मुकाबला बांग्लादेश इस ग्राउंड पर आठ विकेट से जीत कर आ रही है और उससे पहले श्रीलंका जीती थी इसी सीरीज में तीन रन से। और इस दोनों मुकाबले में दोस्तों फास्ट बॉलर को मिला है बारह विकेट और स्पिनर्स को तीन विकेट। इसका मतलब ये है कि दोस्तों इस ग्राउंड पर स्पिनर्स को बिल्कुल भी मदद नहीं मिल रही है, तो आपको अपने टीम में फास्ट बॉलर पर थोड़ा ज़्यादा फोकस करना है। और फर्स्ट इनिंग में तो दोस्तों ज़्यादा विकेट गिर भी नहीं रही है। फर्स्ट इनिंग में दोस्तों फास्ट बॉलर को अभी तक तीन विकेट मिली और स्पिनर्स को दो विकेट। और सेकेंड इनिंग में देख सकते हैं फास्ट बॉलर को दोस्तों कितनी ज़्यादा मदद मिल रही है, नौ विकेट लिए हैं और स्पिनर्स मात्र एक विकेट। तो दोस्तों यहाँ पर आपको फास्ट बॉलर पर ज़्यादा फोकस करना है, खास करके सेकेंड इनिंग में। अब इसके बाद बात कर लेते हैं दोस्तों दोनों टीम्स के हेड टू हेड रिकॉर्ड्स के ऊपर। तो अभी तक दोनों टीम्स के बीच अभी तक पूरे इतिहास में पंद्रह बार आमने सामने मुकाबला हुआ है, जिसमें से बांग्लादेश की बात करें तो पाँच बार बाजी मारी है और श्रीलंका दस बार। तो लगभग दुगना दोस्तों यहाँ पर श्रीलंका मैचेस जीता है बांग्लादेश के खिलाफ। तो इस मुकाबले में भी श्रीलंका का पकड़ा भारी रहेगा। और यहाँ पर वानिंदु हसरंगा को लेकर भी बड़ी न्यूज़ आ रही है, उनका इस प्लेइंग इलेवन में वापसी होने वाली है, जो कि दोस्तों बहुत ही बड़ा साइड रहेगा बांग्लादेश का, श्रीलंका का। रिसेंट परफॉर्मेंस देख सकते हैं, तीन में से दो मुकाबला रिसेंट में श्रीलंका जीती है और पिछला मुकाबला बांग्लादेश जीत कर आ रही है। और यहाँ पर रिसेंट परफॉर्मेंस भी मैंने लिख रखा है, नीचे में देख सकते हैं, थोड़ा बहुत श्रीलंका का अच्छा है। अब इसके बाद डायरेक्ट आगे बात कर लेते हैं दोस्तों प्लेइंग इलेवन और सारे प्लेयर्स के स्टैट्स से पहले कि जिन्होंने भी अभी तक Telegram चैनल पर ज्वाइन नहीं किया है जल्द से जल्द ज्वाइन कर लीजिए, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। यहाँ पर आपको टॉस के बाद बिल्कुल फ्री में टीम्स मिलेगी, बाकी सारे मैचेस की भी। ऐसा नहीं कि जो मैच का केवल मैं वीडियो बनाता हूँ उसी मैच की मिलेगी, आपके सारे मैच की यहाँ पर टीम मिलेगी। तो बहुत सारे लोग जुड़ चुके हैं, तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, जल्द से जल्द सभी लोग जाकर ज्वाइन कर लीजिए।
अब इसके बाद बात कर लेते हैं दोस्तों यहाँ पर बांग्लादेश की क्या रहेगी इस मुकाबले में प्लेइंग इलेवन। तो इधर से आपको सौम्य सरकार के साथ लिटन दास ओपनिंग करते हुए दिखेंगे, फिर एन हुसैन शांतो, फिर यहाँ पर हिडॉय, फिर मोहम्मदुल्लाह, फिर जाकिर अली, मेहदी हसन, तस्कीन अहमद, राशिद हुसैन, उसके बाद दोस्तों शरफुल इस्लाम और मुस्तफिजुर रहमान। तो कोई भी बदलाव देखने को नहीं मिलेगी क्योंकि दोस्तों बांग्लादेश पिछला मुकाबला जीत कर आ रही है और इस मुकाबले में जो भी टीम जीतेगी वो दोस्तों इस सीरीज को भी जीत जाएगी। अब बात कर लेते हैं इन सारे प्लेयर्स के रिसेंट परफॉर्मेंस के ऊपर। तो दोस्तों ज़्यादातर पिछले दो मुकाबले का परफॉर्मेंस देखेंगे। सौम्य सरकार देखा जाए तो पहले मुकाबले में 12 रन बनाए थे और विकेट नहीं मिला था, लेकिन पिछले मुकाबले में 26 रन बनाकर एक विकेट लिए। और मैंने साफ साफ आप सभी के लिए बोला था कि सौम्य सरकार इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे और इस मुकाबले के लिए भी आप लोगों को इनको अपनी टीम में रखना ही रखना है। ओपनिंग आएंगे, बैटिंग बॉलिंग दोनों करेंगे। लिटन दास भी फॉर्म में आ चुके हैं दोस्तों, पिछले मुकाबले में छत्तीस रन बनाए हैं, तो इस मुकाबले में भी आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे। और अगर बांग्लादेश जीतेगी तो दोस्तों टॉप के दोनों बल्लेबाज का परफॉर्मेंस करना जरूरी है। तो दोस्तों पिछले मुकाबले में तो बांग्लादेश का टॉप ऑर्डर शानदार परफॉर्मेंस किया ही था, तो यहाँ पर लिटन दास सौम्य सरकार दोनों को लेकर चलना है। एन हुसैन शांतो की बात करें तो पहले मुकाबले में 20 रन की पारी खेले, उससे पहले दो उससे और पिछले मुकाबले में तिरपन रन not out. और दोस्तों ट्रिहॉर्ड हार्डी की बात करें तो इन्होंने भी पिछले मुकाबले में बत्तीस रन की पारी खेली है। तो दोस्तों जो टॉप के चार बल्लेबाज आपको दिख रहे हैं, चार में से तीन को तो दोस्तों आपको लेकर ही चलना है, चाहे आप स्मॉल लीग खेलें चाहे ग्रैंड लीग। सौम्य सरकार, लिटन दास और एन हुसैन शांतो और टी मतलब हार्डियो को भी आप लोग ले सकते हैं जब बांग्लादेश की टीम टॉस जीतेगी तब, लेकिन हार्डी उतने इंपॉर्टेंट पिक नहीं रहेंगे, आप लोग इनको ड्रॉप भी कर सकते हैं। पिछले मुकाबले में महमूदुल्लाह को बैटिंग करने का मौका नहीं मिला, लेकिन इस मुकाबले के लिए महमूदुल्लाह इंपॉर्टेंट रहेंगे और पहले मुकाबले में तो चौवन रन की पारी खेले ही थे, तो इस मुकाबले में आपको इनको रखना ही रखना है। जाकिर अली पहले मुकाबले में दोस्तों 68 रन बनाए थे, लेकिन पिछले में मौका नहीं मिला। और मैंने आपको बताया था खुलकर कि दोस्तों हर बार ऐसा नहीं होता है कि टॉप ऑर्डर पूरी तरीके से फ्लॉप हो जाए, तो इस मुकाबले में मतलब पिछले मुकाबले में टॉप ऑर्डर फ्लॉप नहीं हुआ, तो दोस्तों इन दोनों को बैटिंग करने का मौका भी नहीं मिला। लेकिन दोस्तों इस मुकाबले के लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे केवल ग्रैंड लीग के लिए। और बॉलिंग से बात करें तो मेहदी हसन को एक विकेट मिली, तो इस मुकाबले में मेहदी हसन इंपॉर्टेंट रहेंगे। तस्कीन अहमद को भी दोस्तों दोनों मुकाबले में एक एक विकेट मिली, तो इनको आपको लेकर ही चलना है, कंटिन्यूअस विकेट ले रहे हैं। फिर यहाँ पर रिशाद हुसैन केवल ग्रैंड लीग के लिए, Shoriful Islam small league grand league दोनों के लिए। शोरफुल इस्लाम पिछले मुकाबले में इनको विकेट नहीं मिली, तो इनको आपको केवल ग्रैंड लीग में ही लेना है, बहुत सारे लोगों ने लिया हुआ है, फिर भी आपको इनको केवल ग्रैंड लीग पर ज़्यादा फोकस करते हुए देखना है। और इस मुकाबले के लिए जो ट्रम्प प्लेयर रहेंगे दोस्तों मुस्तफिजुर रहमान, बहुत एक्सपीरियंस वाले बॉलर हैं। दो मुकाबले में रिसेंट में अभी तक दो एक ही विकेट मिली है, लेकिन इस मुकाबले में अगर बांग्लादेश को जीतना है तो दोस्तों इनके बॉलर मेन बॉलर मुस्तफिजुर रहमान को परफॉर्मेंस करना जरूरी है।
अब इसके बाद बात कर लेते हैं जो बॉलर यहाँ पर, जो प्लेयर बेंच पर बैठे हुए हैं, सारे का रिकॉर्ड मैंने यहाँ पर लिख रखा है, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं। अब डायरेक्ट बात कर लेते हैं दोस्तों श्रीलंका की क्या रहेगी इस मुकाबले में प्लेइंग इलेवन। तो इधर से आपको मैं बता दूं कि वानिंदु हसरंगा इस मुकाबले में बहुत ही ज़्यादा चांस है कि खेलेंगे। इनको दो मैचेस के लिए बैन किया गया था, तो हो सकता है दो मैचेस तो कंप्लीट हो गया तो इस मुकाबले में खेलते हुए दिखें। तो दोस्तों ए फर्नांडो ओपनिंग करते हुए दिखें कुशल मेंडिस के साथ, फिर कमिंदु मेंडिस की जगह पर हो सके वानिंदु हसरंगा वापसी करें। समर विक्रमा यहाँ पर चौथे नंबर पर, चरिथ असलंका, एंजेलो मैथ्यूज, दसुन सनाका, दसुन सनाका की जगह पर भी खेल सकते हैं दोस्तों वानिंदु हसरंगा। एम थिक्साना, दिलशान मधुशंका को पिछले मुकाबले में खिलाया गया था और यहाँ पर फर्नांडो और एम पथिराना। तो ये रहेगी दोस्तों श्रीलंका की प्लेइंग इलेवन। और देखने वाली बात ये रहेगी कि वानिंदु हसरंगा कौन से प्लेयर की जगह पर आते हैं दोस्तों प्लेइंग इलेवन में। अब बात कर लेते हैं इनके सारे प्लेयर्स के रिसेंट परफॉर्मेंस के ऊपर। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं ए फर्नांडो, जो कि लगातार दो मुकाबले में फ्लॉप रहे हैं, तो हो सके इन्हीं को बैठा दिया जाए और इन्हीं की जगह पर दोस्तों आपको वानिंदु हसरंगा खेलते हुए दिखें। ए फर्नांडो को खेलने का इस मुकाबले में थोड़ा कम चांसेस लग रहा है क्योंकि लगातार दोनों मुकाबले में फ्लॉप रहे हैं, तो इनको केवल ग्रैंड लीग के लिए ही लेना है अगर ये खेलते हैं तो। बाकी कुशल मेंडिस दोनों मुकाबले में शानदार परफॉर्मेंस किए हैं, पिछले मुकाबले में छत्तीस रन, उनसे पहले उससे पहले उनसे उनसठ रन। तो इस मुकाबले में कुशल मेंडिस को लेकर चलना है और स्मॉल लीग ग्रैंड लीग के लिए कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए भी इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे। कमिंदु मेंडिस की बात करें तो पिछले मुकाबले में शानदार बैटिंग का प्रदर्शन किए, सैंतीस रन बनाए और उससे पहले उन्नीस रन बनाए थे। तो इस मुकाबले में कमिंदु मेंडिस भी इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे आप लोगों के लिए। तो जो टॉप के तीन बल्लेबाज दिख रहे हैं आपको, तीन में से दो को तो आपको लेकर चलना है, कुशल मेंडिस और कमिंदु मेंडिस को। और सबर विक्रमा की बात करें तो पिछले मुकाबले में फ्लॉप रहे थे, लेकिन इस सीरीज में अभी तक एक मुकाबले में इकसठ रन बना चुके हैं, तो इनको आप लोग इग्नोर नहीं कर सकते हैं। तो दोस्तों आपके पास ऑप्शन है, या तो आप लोग कमिंदु मेंडिस को लीजिए या तो समर विक्रमा को। अगर आप लोग कमिंदु मेंडिस को ले रहे हैं तो आप लोग ये सोच कर लेना है कि ये अच्छा परफॉर्मेंस करेंगे। तो अगर के मेंडिस अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं दोस्तों तो यहाँ पर समर विक्रमा का ज़्यादा मौका नहीं मिलेगा, तो हो सकता है दोस्तों ये लेट से आए बैटिंग करने। और अगर आप लोग समर विक्रमा को ले रहे हैं तो आप लोग ये सोच रहे हैं कि समर विक्रमा को ज़्यादा ज़्यादा मौका मिलेगा बैटिंग करने के लिए, तो कमिंदु मेंडिस फ्लॉप भी हो सकते हैं। तो आप लोग उस हिसाब से, सिचुएशन के हिसाब से सोचकर दोनों प्लेयर्स में से एक को लेकर चलना है। चरित्रा असलंका की बात करें तो बहुत ही अच्छे फॉर्म में है, दोनों मुकाबले में शानदार परफॉर्मेंस किए हैं, तो इनको आपको लेना ही लेना है। पिछले मुकाबले में अट्ठाईस रन की पारी खेले। और वानिंदु हसरंगा का भी मैंने रिसेंट रिकॉर्ड यहाँ पर लिख रखा है जो कि बहुत ही बेहतरीन है। और अगर ये इस मुकाबले में खेलते हैं तो दोस्तों कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए भी शानदार ऑप्शन रहेंगे। एंजेलो मैथ्यूज दोस्तों दो विकेट लिए थे इससे पहले वाले मुकाबले में और पिछले मुकाबले में बत्तीस रन की पारी खेले, लेकिन विकेट नहीं मिला। तो इस मुकाबले में अगर वानिंदु हसरंगा खेलते हैं तो एंजेलो मैथ्यूज उतने इंपॉर्टेंट नहीं रहने वाले हैं। डी सनाका की बात करें तो केवल ग्रैंड लीग में आपको इनको लेना है, आप लोग स्मॉल लीग में भी ले सकते हैं, लेकिन दोस्तों डी सनाका का उतना ज़्यादा अच्छा परफॉर्मेंस पिछले मुकाबले में नहीं रहा था।
एम थिक्साना की बात करें तो केवल ग्रैंड लीग के लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे, पिछले मुकाबले में विकेट ले रहे हैं। डेलसान मधुशंका को विकेट नहीं मिली तो ये भी केवल ग्रैंड लीग के लिए, वी फर्नांडो को भी विकेट नहीं मिली। एम पथिराना को दोस्तों पिछले मुकाबले में दो विकेट मिली और अभी तक दो मुकाबले में तीन विकेट ले चुके हैं। तो इस मुकाबले में आपको पथिराना पर थोड़ा ज़्यादा फोकस करना है दोस्तों, बाकी सारे बॉलर्स पर केवल ग्रैंड लीग में ही फोकस करना है। अब इसके बाद बात कर लेते हैं तो ये रहने वाली है श्रीलंका की जो प्लेयर बेंच पर बैठे हुए हैं उनका रिकॉर्ड, तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं। अब तो ये तो होगी दोस्तों पूरी डिटेल एनालिसिस। अब हम लोग बात कर लेते हैं टीम कॉम्बिनेशन के ऊपर। तो दोस्तों ये रहने वाली यहाँ पर हमारी पहली टीम जो कि स्मॉल लीग की टीम रहेगी और यहाँ पर मैं फिलहाल जो मैं टीम कॉम्बिनेशन बना रहा हूँ इसमें मैं विंदु हसरंगा को नहीं लिया हूँ और मैं आपको बता दूंगा कि आप लोग इनकी जगह पर ले सकते हैं अगर वो खेलेंगे तो। और ये दोस्तों इस वीडियो की फाइनल टीम है, आप सभी को इससे भी बेहतरीन टीम टॉस के बाद प्लेइंग इलेवन जानने के बाद Telegram पर मिलेगी, तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ, जल्द से जल्द Telegram चैनल पर ज्वाइन कर लीजिए। विकेट कीपर से दोस्तों मैं लिटन दास को ले रहा हूँ, कमेंडू मेंडिस को मैं ले रहा हूँ और यहाँ कुशल मेंडिस को और समर विक्रमा को। तो यहाँ पर मैं दोस्तों समर विक्रमा को ले रहा हूँ, तो यहाँ पर मैं कमेंडू मेंडिस को नहीं लिया हूँ बैटिंग से। बैटिंग से मैं सी एस लंका को ले रहा हूँ यहाँ पर श्रीलंका की तरफ से और महमूदुल्लाह और एन हुसैन शांतो को मैं ले रहा हूँ बांग्लादेश की तरफ से। ऑलराउंडर में मैं, मैं दोस्तों मैथ्यूज को कप्तान किया हूं और सौम्य सरकार जो कि ओपनिंग करेंगे। पिछले मुकाबले में बहुत ही शानदार बैटिंग और बॉलिंग भी किए थे, विकेट भी लिए थे, इनको मैं वाइस कैप्टन कर रहा हूं और मेहदी हसन को यहां पर मैं लिया हूं। बाकी दोस्तों एम पतिराना और यहां पर एस इस्माइल को मैं लेकर चल रहा हूं। तो ये दोस्तों मेरी टीम रहेगी पूरी बैलेंस टीम। थोड़ा सा मैं बैट्समैन पर ज़्यादा फोकस करके टीम बनाया हूँ और टॉस के बाद आपको फाइनल टीम Telegram पर मिलेगी। ये दोस्तों हमारी स्मॉल लीग की टीम रहेगी इस वीडियो के लिए। अब इसके बाद बात कर लेते हैं दूसरी टीम के ऊपर जो कि हमारी फाइनल टीम रहेगी ग्रैंड लीग की। और यहाँ पर दोस्तों मैं क्या किया हूँ, समर विक्रमा को नहीं लिया हूँ, तो दोस्तों यहाँ पर मैं कमिंडू मेंडिस को लिया हूँ। और यहाँ पर मैं दोस्तों बॉलर में चेंजेस किया हूँ। दोस्तों बॉलर में दिलशान मधुशंका को लिया हूँ, तस्कीन अहमद और एम पथिराना। जैसा कि दोस्तों ये ग्रैंड लीग की टीम है और ग्रैंड लीग में विनिंग करने के लिए आप सभी को कुछ ना कुछ यूनिक करना जरूरी है। तो उसी हिसाब से जो मेरे कप्तान रहेंगे यहाँ पर कुशल मेंडिस और वाइस कैप्टन लिटन दास, दोनों विकेट कीपर को मैंने कैप्टन वाइस कैप्टन किया है। क्योंकि दोस्तों अगर यहाँ पर देखा जाए तो जो भी टीम अगर जीतती है तो उनका टॉप ऑर्डर का परफॉर्मेंस करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, इसीलिए दोनों मैंने टॉप ऑर्डर के ओपनर्स को कैप्टन वाइस कैप्टन किया है। बैटिंग से सी एस लंका को मैं ले रहा हूँ, एन हुसैन शांतो को और यहाँ पर कमंडू मेंडिस को। और ऑलराउंडर से मैं यहाँ पर दोस्तों सौम्य सरकार, मेहदी हसन मैथ्यूज को लिया हूँ और एम पथिराना, दिलशान मधुशंका मेरे श्रीलंका के बॉलर रहेंगे और केवल एक बॉलर मैं यहाँ पर तस्कीन अहमद को ले रहा हूँ बांग्लादेश की तरफ से। लेकिन दोस्तों आप लोग गौर कीजिएगा तो ऑलराउंडर मिलाकर मैंने दोनों टीम्स की तरफ से दो दो बॉलर को ले लिया है और ज़्यादातर मैं तीन तीन बॉलर को ले लिया और ज़्यादातर दोस्तों मैंने यहाँ पर फास्ट बॉलर पर फोकस किया है। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। चैनल पर पहली बार है तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों आप सभी का वीडियो देखने के।